Hello students, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं class 10th chapter 5 के एग्जाम्पल थर्ड टू टेंथ। तो अभी तक अगर आप लोगों ने 5.2 की इंट्रोडक्शन वीडियो नहीं देखी है तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखें, बिकॉज कई बच्चों को प्रॉब्लम रहती है एन और ए एन में क्या डिफरेंस है। तो मैंने उसके अंदर बहुत इजी वे में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है कि एन और ए एन क्या होता है। इन ब्रीफ इस वीडियो में आपको बता देती हूँ। एन होती है आपके पास number of term, that is position, और ए एन होता है उस पोजीशन के ऊपर कौन सा डिजिट पड़ा हुआ है, राइट right? जैसे कि for example find the tenth term. Tenth term हमें निकालनी है, यानी कि यहाँ पर एन आपको दे रखा है 10 और टेंथ नंबर पे जो डिजिट पड़ी होगी वो आपका होगा ए एन, यानी कि ए टेन, राइट। चलिए शुरू करते हैं विद एग्जाम्पल थर्ड। यहाँ पर है find the tenth term of the AP. आपको ap दे रखा है 2, 7, 12 and so on. First digit is first term, that is 2, और ap है तो यानी कि इनका डिफरेंस सेम होगा। डिफरेंस कैसे निकालते हैं, second term minus first term, तो हो गया 7 माइनस 2 दैट इज 5। ए आ गया 2 और डी आ गया 5। अब क्या निकालना है हमें, टेंथ टर्म, तो ए टेन निकालना है आपको, राइट। ए टेन का मतलब क्या होता है, इसके हम फॉर्मूला कैसे बनाते हैं। ए टेन के लिए हम लिखते हैं A as it is plus जहाँ 10 होता है उसमें से एक नंबर कम कर देते हैं, यानी कि 10 है तो एक नंबर कम करेंगे तो क्या आ जाएगा 9, साथ में मल्टीप्लाई करते हैं डी। ये बनाते हैं हम फॉर्मूला किसी भी टर्म का। जैसे कि अगर आपको ए फाइव भी निकालना होता तो हम क्या करते, ए लिखते, इसमें से एक कम 4 इंटू डी। इस तरह से आप कोई भी टर्म, रैंडम टर्म निकाल सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं ए टेन निकालना। A ten is equal to A, A की वैल्यू है आपके पास 2, मल्टीप्लाई 9 इंटू डी की वैल्यू क्या है आपके पास 5। Very easy and very simple. क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ए टेन। ये था आपका आंसर। चलिए करते हैं एग्जाम्पल फोर्थ। फोर्थ एग्जाम्पल पढ़ते हैं। Which term of AP is minus eighty one. कौन सी टर्म जो है ap की वो माइनस एटी वन होगी, यानी कि अगर ये आपके पास ap है, कौन सी टर्म जाके आपके पास माइनस एटी वन होगी, यानी कि ये आपका फर्स्ट टर्म है, ये सेकंड टर्म है, ये थर्ड टर्म है एंड सो ऑन। इसका मुझे नंबर नहीं पता, इसका नंबर नहीं पता, यानी कि ये कोई एनथ पोजीशन पे पड़ी है, जैसे किसी एक रैंडम पोजीशन पे पड़ी हुई है जिसका मुझे एन फाइंड करना है, जिसकी मुझे नंबर ऑफ टर्म फाइंड करनी है, जिसकी मुझे पोजीशन फाइंड करनी है। पोजीशन के लिए मतलब एन फाइंड करना है आपको, और ए एन कितना दे रखा है आपके पास माइनस एट्टी वन। ए या ए वन, फर्स्ट टर्म को आप ए भी लिख सकते हो, ए वन भी लिख सकते हो, वो आपको दे रखा है 21।
फिर आता है कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस क्या होता है? A two minus A one, यानी कि सेकेंड टर्म में से हम फर्स्ट टर्म माइनस कर देते हैं, ये आ गया आपके पास माइनस थ्री। तो ये डी आ गया आपके पास, ए है, ए एन है, एन निकालना है, एन निकालते हैं अभी। चलिए क्या होता है इसका फॉर्मूला ए एन का? ए एन का फॉर्मूला होता है A plus N minus one into D. ये फॉर्मूला कैसे आया है, कैसे डिराइव हुआ है, ये मैं ऑलरेडी इंट्रोडक्शन वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। ये फॉर्मूला कैसे आया है ये जानने के लिए आपको इंट्रोडक्शन वीडियो देखनी पड़ेगी 5.2 की, तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखें, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। चलिए आगे वैल्यूज पुट करते हैं। ए की वैल्यू है आपके पास 21, ए एन, ए एन की वैल्यू क्या थी आपके पास माइनस एटी वन, माइनस एट्टी वन। एन आपको फाइंड आउट करना है, और डी, डी कितना आया आपके पास माइनस थ्री। याद से हम यहाँ पर नॉर्मल बिना ब्रैकेट के माइनस थ्री नहीं लगाएंगे, क्यों? क्योंकि कई बच्चे मिस्टेक कर जाते हैं, उनको लगता है इसका रिलेशन इसके साथ माइनस का ही है, जबकि यहाँ हमें मल्टीप्लाई करना है क्या, माइनस थ्री। ठीक है, चलिए आगे शुरू करते हैं। आगे आपके पास माइनस एट्टी वन, अब यहाँ पे प्लस का ट्वेंटी वन है, यहाँ के क्या हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी वन, ये अभी के लिए as it is, minus minus plus और साइन किसका, माइनस का। अब यहाँ मल्टीप्लाई में है माइनस थ्री, यहाँ आके क्या हो जाएगा डिवाइड में माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस से माइनस कैंसिल, थ्री से कैंसिल करते हैं, ये आएगा थर्टी फोर, ये माइनस का वन इधर आके प्लस का वन, तो एन कितना आ गया आपके पास थर्टी फाइव, यानी कि ये कौन सी पोजीशन पे पड़ी हुई है, ए थर्टी फाइव पोजीशन पे पड़ा हुआ है आपके पास माइनस एट्टी वन। आगे बढ़ते हैं, आगे उन्होंने बोला है also is any term zero, give reason for your answer. अब उन्होंने बोला है कि जैसे कि ये रिड्यूस हो रहे हैं नंबर, काफ़ी रिड्यूस हो रहे हैं नंबर, राइट, जैसे ही रिड्यूस हो रहे हैं, क्या कभी बीच में ज़ीरो आएगा? किसी भी पोजीशन पर जो है वो ज़ीरो आएगा? तो यानी कि मुझे अब क्या मान लेती हूँ मैं, इसको कोई एक रैंडम टर्म मान लेती हूँ, ए एन मान लेती हूँ और इसका एन चेक करती हूँ, क्या आता है इसका एन। जैसे कि ये फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, तो ज़ीरो की पोजीशन क्या होगी? तो ज़ीरो की पोजीशन के लिए मैं फिर से फॉर्मूला अप्लाई करने वाली हूँ, कौन सा, A N equals to A plus N minus one into D. तो अब ए एन की वैल्यू पुट करते हैं, दैट इज ज़ीरो। ए, ए क्या है आपके पास ट्वेंटी वन, एन मुझे फाइंड करना है, और डी, डी क्या था आपके पास माइनस थ्री। अब ये है आपके पास ट्वेंटी वन प्लस का, इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का, तो ये मल्टीप्लाई यहाँ आके क्या हो जाएगा, डिवाइड, माइनस का इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का, तो एन आ गया एट, यानी कि एट्थ पोजीशन पर ए एट जो होगा वो क्या होगा, ज़ीरो। तो एट्थ पोजीशन पर ज़ीरो पड़ा हुआ है, थर्टी फिफ्थ पोजीशन पर माइनस एट्टी वन पड़ा हुआ है। चलिए करते हैं एग्जाम्पल फिफ्थ। एग्जाम्पल फिफ्थ है डिटरमाइन द ap, ap निकालना है हुज थर्ड टर्म, जिसकी थर्ड टर्म है आपके पास फाइव और सेवेंथ टर्म है आपके पास नाइन। ap निकालने के लिए हम मोस्ट प्रोबेबली क्या करते हैं, फर्स्ट टर्म निकाल लेते हैं, सेकंड निकाल लेते हैं, थर्ड निकाल लेते हैं। तो ये हम निकाल लेते हैं, ऐसे बोल देते हैं कि ये हमने ap निकाल लिया। तो जिसमें से आपके पास ऑलरेडी थर्ड टर्म दे रखी है, यानी कि मेरे को पहली दो टर्म्स निकालनी है, ठीक है। तो ए थ्री दे रखा है आपको कितना, फाइव, और ए सेवन, सेवेंथ टर्म दे रखी है आपको कितनी, नाइन। तो ए थ्री को मैं क्या लिख सकती हूँ, अभी अभी मैंने एक्सप्लेन किया था, क्या लिखते हैं, ए लिखते हैं, और जो भी यहाँ पर नंबर लिखा होता है उसमें से एक क्या कर देते हैं, कम, दैट इज यहाँ आ जाएगा टू इंटू क्या लिखते हैं साथ में डी, यहाँ आ गया फाइव। अब ए सेवन को क्या लिख सकते हैं, ए सेवन को ए प्लस सिक्सटी लिख सकते हैं, सेवन में से एक कम करके लिख दिया, यहाँ पे आ गया नाइन। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर वैल्यू निकालनी है। किसकी वैल्यू निकालनी है, एक ए की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। ए टू, ए टू को क्या लिख सकते हैं, ए प्लस डी लिख सकते हैं। ए प्लस डी का मतलब क्या होता है, यहाँ पे टू में से एक कम, राइट। तो अगर मेरे पास ए आ जाए तो फर्स्ट टर्म आ जाएगी, डी आ जाए तो दोनों को प्लस करके सेकेंड टर्म आ जाएगी मेरे पास। तो मुझे ए और डी की वैल्यू इन दोनों की हेल्प से निकालनी है। कैसे करेंगे, अब ये चीज़ हम लिख लिया, अब हम यूज़ करेंगे एलिमिनेशन मेथड। एलिमिनेशन क्या होता है, बहुत सिंपल सी बात है। हम क्या करते हैं, साइन चेंज कर देंगे। साइन चेंज करने के बाद एक वेरिएबल आपका एलिमिनेट हो जाएगा। कैसे, शुरू करके बताती हूँ। जैसे प्लस है यहाँ पे तो माइनस, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस। ए माइनस ए क्या हो गया, कट गया, एलिमिनेट हो गया। यही आपका एलिमिनेशन है। तो A minus A cancel, eliminate हो गया। आगे सॉल्व कर लेते हैं। Two D minus six D is minus four D, minus nine plus five is minus four, four, uh, minus minus cancel, D four divide by four is one, D आ गया आपके पास वन। तो ये थी आपके पास फर्स्ट इक्वेशन, ये थी आपके पास सेकेंड इक्वेशन। अब डी की वैल्यू आने के बाद मुझे ए की वैल्यू चाहिए, तो मैं क्या करने वाली हूँ, put the value of D in equation first. वैसे आप दोनों में से किसी में पुट करके ए की वैल्यू निकाल सकते हैं, मैं फर्स्ट में पुट कर रही हूँ। तो put the value of D in equation first. First equation आपके पास A plus two D equals to five, A as it is, D की वैल्यू पुट करते हैं।
प्लस का था इधर आके माइनस का हो गया, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, five minus two is three. तो ए आ गया आपके पास three, A two, A two के लिए क्या करना है, ए प्लस डी, ए आया है थ्री प्लस डी, डी कितना आया है आपके पास वन, तो ये ए टू कितना हो गया फोर। तो अब मैं इसको ap के टर्म में लिख लूँ, ap कैसे लिखते हैं, फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म आई आपके पास three, सेकेंड टर्म, सेकेंड टर्म आई आपके पास फोर, थर्ड, थर्ड ऑलरेडी आपको दे रखी थी that is five and so on. आप देख सकते हो कि थ्री फोर फाइव ये आपका क्या बन गया ap. चलिए करते हैं example 6। Example 6 है आपके पास, check whether 301 is a term of the list of the numbers 5, 11, 17, 23। अब आपको ये नंबर्स दे रखे हैं, ऐसे चलते चलते उन्होंने बोला कि क्या कभी इसी सीरीज़ में 301 आएगा, तो अगर ऐसा है तो हम चेक करेंगे ना आएगा कि नहीं आएगा। जैसे कि ये फर्स्ट पोजीशन पे पड़ा है, ये सेकंड पोजीशन पे है, थर्ड पे है, फोर्थ पे है, इसकी पोजीशन मुझे नहीं पता, तो इसकी पोजीशन के लिए मैं क्या मान लेती हूँ, ये क्या है, कोई भी रैंडम पोजीशन है, ए एन है, तो यानी कि मुझे इसके लिए ए एन तो मुझे दे रखा है, मुझे क्या वैल्यू चाहिए फाइंड करनी है एन की। जैसे यहाँ पर एन वन है, यहाँ टू है, यहाँ थ्री है, फोर है, यहाँ की एन के लिए मुझे इसका चेक करना है। तो ए एन आपको दे रखा है 301, ए फर्स्ट टर्म है आपके पास 5 और डी, डी क्या होता है, second term minus first term, तो सेकेंड टर्म है 11 माइनस फर्स्ट टर्म है 5, तो ये आ गया डी, ये आ गया ए, ये आ गया ए एन। क्या चाहिए एन, तो क्या लगाने वाली हूँ मैं फॉर्मूला किसका, ए एन का। क्या होता है, A plus N minus one into D. अभी तक अगर आप लोगों ने इस फॉर्मूले की डेरिवेशन नहीं देखी कि कैसे आया है तो आई सजेस्ट एक बार जरूर देखें, जिसका लिंक आपको आई बटन पर मिल जाएगा। तो ए, ए क्या है आपके पास 5, एन आपको फाइंड आउट करना है, ए एन, ए एन की वैल्यू क्या थी 301, ये वाली, इंटू डी, डी की वैल्यू क्या है आपके पास 6। सॉल्व करते हैं इसको, प्लस का इधर आके हो जाएगा माइनस का, माइनस करते हैं इसे, यहाँ 6 मल्टीप्लाई का, यहाँ के क्या हो जाएगा डिवाइड का, कैंसिल करते हैं इसे, ये जा रहा है सबसे पहले 2 पर, तो ये आ गया आपके पास 148 डिवाइड बाय 3 इक्वल्स टू एन माइनस 1, ये माइनस है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का। तो यहाँ आप देख सकते हो कि 151 डिवाइड बाय 3 है, तो 3 यहाँ पर पूरा कैंसिल नहीं होता, यानी कि एन आपका किस में आ रहा है, फ्रैक्शन में आ रहा है, राइट। तो यहाँ मैं आपको एक नई चीज़ बताती हूँ, जो आपका एन होता है, n can never be in fraction, कभी भी आपका फ्रैक्शन में नहीं आ सकता, एन कभी भी आपका नेगेटिव नहीं हो सकता है, n can never be negative. ये दो चीज़ें होती हैं आपके पास, एन कभी फ्रैक्शन में नहीं आएगा, एन कभी आपका नेगेटिव नहीं होगा। ऐसा क्यों?
एन है क्या? एन आपकी नंबर ऑफ टर्म्स है, नंबर ऑफ टर्म्स, या एन क्या है आपकी position of term, right, position. तो क्या कभी आप ऐसे बोल सकते हो कि जो 23 है ये आपका माइनस फोर पोजीशन पे पड़ा हुआ है? Minus four can never be a position, कोई एक पोजीशन नहीं होती है माइनस फोर। और अगर मैं क्या बोलूँ कि, अ, मान लीजिए इसको मान लेते हैं सेवन बाई टू, कोई सेवन बाई टू पोजीशन हो सकती है? नहीं हो सकती है। और अगर नंबर ऑफ टर्म्स की बात करूँ, जैसे कि, अ, आपके इस बॉक्स में कितनी नंबर ऑफ टर्म्स पड़े हैं, कितनी नंबर ऑफ स्लिप्स पड़ी हैं, अगर एक कोई बॉक्स है कितनी नंबर ऑफ स्लिप्स हैं, क्या नंबर ऑफ स्लिप्स कभी नेगेटिव हो सकती हैं? सिमिलरली नंबर ऑफ टर्म्स भी आपकी नेगेटिव नहीं हो सकती। जैसे कि for example number of students हैं, कोई भी नंबर ऑफ थिंग्स होती हैं वो कभी आपकी नेगेटिव या फ्रैक्शन में नहीं हो सकती। एक रूम में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, तो आप क्या कभी बताओगे कि माइनस टेन स्टूडेंट्स हैं या थ्री बाई फोर स्टूडेंट्स पढ़े हुए हैं? ऐसा तो कुछ नहीं होता कि ये हमेशा एन भी हमेशा क्या होता है, आपकी एक प्रॉपर काउंटिंग होती है, यानी कि वन से लेकर आगे कोई भी जा सकता है, बस फ्रैक्शन में नहीं होगा और नेगेटिव नहीं होगा। क्लियर? चलिए करते हैं एग्जाम्पल सेवेंथ। एग्जाम्पल सेवेंथ है आपके पास, how many two digit numbers are divisible by three. तो सबसे पहले शुरू करते हैं, टू डिजिट नंबर शुरू कहाँ से होते हैं? टू डिजिट नंबर शुरू होते हैं टेन से, वन ज़ीरो टू डिजिट, फिर इलेवन, ट्वेल्व एंड सो ऑन। कहाँ तक जाते हैं? नाइन्टी नाइन, नाइन्टी नाइन के बाद हंड्रेड होता है, वो थ्री डिजिट नंबर बन जाता है। तो ये होते हैं आपके पास क्या, टू डिजिट नंबर। अब हमें बताना है कितने टू डिजिट नंबर जो हैं वो थ्री से डिविजिबल होते हैं। थ्री से डिविजिबल वाले चेक करते हैं, क्या टेन डिविजिबल होता है थ्री से? नहीं। इलेवन होता है? नहीं। ट्वेल्व होता है। तो यानी कि फर्स्ट जो नंबर जो थ्री से डिविजिबल होगा वो भी टू डिजिट नंबर, वो क्या होगा? ट्वेल्व। उसके बाद फिफ्टीन, उसके बाद एटीन, यानी कि हम थ्री का टेबल लिख रहे हैं। आगे चलते जाएं, आगे पीछे से शुरू करते हैं। पीछे से नाइन्टी नाइन है, तो नाइन्टी नाइन क्या होता है? डिविजिबल होता है थ्री से? यस होता है। तो लास्ट टर्म जो हो गई वो क्या हो गई आपके पास? नाइन्टी नाइन। यानी कि ये फर्स्ट पोजीशन है, ये सेकंड पोजीशन है, ये थर्ड पोजीशन है। इसकी पोजीशन मुझे नहीं पता, इसकी पोजीशन नहीं पता। अगर मैं इसकी पोजीशन पता कर लूँ, यानी कि एन पता कर लूँ, तो मुझे पता चल जाएगा कितनी पोजीशंस थी, कितनी पोजीशंस हैं, यानी कि वही हाउ मैनी, वही आपको फाइंड आउट करना है। तो एन निकालना है, ए एन दे रखा है नाइन्टी नाइन, ए दे रखा है ट्वेल्व, डी क्या होता है? Second term minus first term, ये आ गया आपके पास थ्री। चलिए फॉर्मूला पुट करते हैं। क्या फॉर्मूला होता है? A N equals to A plus N minus one into D. Values put कर रही हूँ मैं।
माइनस इधर आके प्लस। तो यानी कि ये कौन सी पोजीशन पे पड़ा हुआ है, ए थर्टी पोजीशन पे पड़ा हुआ है नाइन्टी नाइन, यानी कि टेन से लेकर नाइन्टी नाइन में कितने नंबर्स हैं जो थ्री से डिवाइड होते हैं, थर्टी नंबर्स हैं जो थ्री से डिवाइड होते हैं। चलिए करते हैं example 8। Example 8 है आपके पास, find the eleventh term from the last of the AP. तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे इसको। हमें क्या करना है, हमें इलेवेंथ टर्म बतानी है लास्ट से, यानी कि ये तो सीधा ap दे रखा है, हमें पीछे से इलेवेंथ टर्म बतानी है। अगर पीछे से इलेवेंथ टर्म बतानी है तो मैं ap भी इसका रिवर्स करके लिख सकती हूँ। रिवर्स ap के लिए हम क्या करेंगे, ध्यान से देखो, यहाँ पर डिजिट्स क्या हो रही हैं, कम हो रही हैं, राइट। तो यहाँ पर जो डिजिट्स हैं यहाँ पर भी क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। चलिए मैं यहाँ पर आपसे एक नॉर्मल आपकी नॉलेज का क्वेश्चन पूछती हूँ। आप मुझे ये बताओ कि माइनस थ्री और माइनस फाइव इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है? आधे से ज़्यादा बच्चे बोलेंगे कि माइनस फाइव बड़ा है, जबकि ऐसा नहीं है। माइनस थ्री जो है वो बड़ा है किससे, माइनस फाइव से। ऐसा क्यों? नॉर्मल प्लस थ्री जो होता है वो आपका छोटा है प्लस फाइव से, लेकिन जब भी माइनस का साइन लग जाता है, माइनस के लिए जो छोटा नंबर होता है वो हमेशा बड़ा हो जाता है बड़े से, जब उसके आगे माइनस का साइन लगा होता है। ऐसा क्यों? अगर आपको याद हो तो नंबर लाइन याद रखो। नंबर लाइन होती है यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री, यहाँ होती है minus one minus two minus three. लेकिन हमेशा नंबर्स जो होते हैं वो कहाँ से बढ़ते हैं, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर होता है। तो यानी कि माइनस थ्री जो है वो छोटा है किससे, माइनस टू से, माइनस टू छोटा है माइनस वन से, माइनस वन छोटा है ज़ीरो से, फिर वन टू थ्री आगे तो आपको पता ही वो सारे बड़े बड़े बनते जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ के लिए ये चीज़ आपको जाननी ज़रूरी थी। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि यहाँ से तो नंबर छोटे होते जा रहे हैं, यहाँ पर क्या होगा, यानी कि जो पीछे जाएंगे नंबर कैसे जाएंगे। सब, सबसे पहले हम निकाल लेते हैं डी। डी क्या होता है, second term minus first term. Second term क्या है यहाँ पर सेवन, फर्स्ट टर्म है टेन, ये आ गया आपके पास माइनस थ्री। यहाँ पर मैं लिखने वाली हूँ रिवर्स ap. I hope आपको माइनस का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब मैं लिखने वाली हूँ रिवर्स ap. रिवर्स के लिए क्या हो जाएगा, जो पहले वाली ap थी उसकी जो लास्ट टर्म थी अब हो जाएगी वो फर्स्ट टर्म, और आगे चलते जाएं जो इसकी फर्स्ट टर्म थी वो हो जाएगी क्या, लास्ट टर्म, ठीक है। चलिए अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये चीज़ें क्या हो रही थी, कम, ठीक है, ये हो रहा था कम।
अब यहाँ से वापस आने के लिए ये क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, राइट। यहाँ पर टेन सेवन फोर नेक्स्ट आगे जो भी आएगा, फिर जो भी आएगा वो माइनस में शुरू हो जाएंगी, माइनस में शुरू हो जाएंगे, यानी कि यहाँ से बढ़ना चाहिए और यहाँ से कम होना चाहिए, तभी जाके वो एक ही ap है। तो यहाँ से बढ़ने के लिए अगर यहाँ पर जो मेरा डिफरेंस है वो माइनस थ्री का है, यहाँ पर मुझे वो डिफरेंस क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे डिफरेंस मेरे को आगे जाने के लिए प्लस करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर मुझे वापस आने के लिए डिफरेंस को क्या करना पड़ेगा, माइनस। याद से आगे बढ़ो तो डिफरेंस प्लस करते हैं, पीछे जाओ तो डिफरेंस को क्या करना पड़ता है, माइनस करना पड़ता है। तो अब मैं क्या करने वाली हूँ, मुझे इसकी नेक्स्ट टर्म चाहिए, नेक्स्ट टर्म के लिए मुझे इसका डिफरेंस क्या करना पड़ेगा, इसमें से माइनस करना पड़ेगा, यानी कि ए टू, किसका ए टू, रिवर्स का। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके, इसके अंदर पहले वाले का जो डिफरेंस है वो क्या करना पड़ेगा, माइनस, क्योंकि मुझे बैकवर्ड जाना है, राइट। तो minus sixty two minus D की क्या वैल्यू है, minus three, minus sixty two minus minus plus three, तो ए टू कितना आ गया आपके पास, माइनस फिफ्टी नाइन। तो ये आ गया आपके पास माइनस फिफ्टी नाइन। याद से माइनस फिफ्टी नाइन जो है वो क्या है, बड़ा है किससे, माइनस सिक्सटी टू से। अभी अभी आपको मैंने कॉन्सेप्ट समझाया माइनस का। तो चलिए अब क्या करना है मेरे को, अब तो बहुत सिंपल सी बात रह गई है क्या, कि क्या मेरे पास ये रिवर्स ap आ चुका है, रिवर्स ap आ चुका है। अब मुझे इलेवन टर्म चाहिए, इलेवन टर्म के लिए क्या हो जाएगा, A eleven is equal to A plus ten D. A, A कौन सा, न्यू ap का, that is A equals to minus sixty two. D, D भी किसका, न्यू ap का। न्यू ap के डी के लिए A two minus A one करना पड़ेगा। ए टू आया मेरे पास minus fifty nine, minus A one है मेरे पास माइनस सिक्सटी टू, तो डी मेरे पास क्या आ गया, अब प्लस का थ्री आ चुका है। वैल्यूज पुट कर देते हैं। तो ए इलेवन जो पीछे से ए इलेवन होगा वो क्या होगा, माइनस का थर्टी टू। चलिए करते हैं एग्जाम्पल नाइन्थ। एग्जाम्पल नाइन्थ है आपके पास, a sum of rupees thousand is invested at eight percent simple interest per year. हज़ार रुपये हमने इन्वेस्ट करे हैं कितने रेट पर, एट परसेंट के रेट पर, यानी कि हर साल हमें इसका आठ परसेंट मिलता रहेगा। Calculate the interest at the end of each year. हर साल के बाद का उसका सिर्फ इंटरेस्ट आपको निकालना है कि इसके ऊपर कितना इंटरेस्ट आपको मिल रहा है, यानी कि कितना आपको ब्याज मिल रहा है। Do these interest form an AP, क्या ये जो ब्याज बन रहा है क्या ये ap बनाता है? अगर बनाता है तो आपको बताना है कितना इंटरेस्ट बनेगा तीस साल के बाद, यानी कि फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट निकालेंगे, सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट निकालेंगे, थर्ड का निकालेंगे, सो ऑन करते करते थर्टी ईयर्स का इंटरेस्ट आपको निकालना है। तो सबसे पहले सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आप सिक्स सेवन्थ एट्थ स्टैंडर्ड से भी पढ़ते आ रहे हो। क्या होता है simple interest is equal to principal multiply rate multiply time divide by hundred. तो मुझे निकालना है simple interest for the first year. निकालते हैं फर्स्ट ईयर के लिए क्या होगा, प्रिंसिपल आपके पास है थाउजेंड, रेट है आपके पास एट, फर्स्ट ईयर के लिए टाइम है वन, ये आ गया रुपीज़ एटी। किसके लिए है? फर्स्ट ईयर के लिए। अब मैं निकालने वाली हूँ simple interest for the second year. Second year के लिए थाउजेंड एट, सेकेंड ईयर के लिए यानी कि टाइम कितना हो जाएगा टू ईयर्स, ये हो गया सेकेंड ईयर के लिए। अब थर्ड ईयर के लिए निकालते हैं simple interest for the third year. Third year के लिए थ्री लगा देंगे टाइम में। तो ये आ गया फर्स्ट के लिए, सेकंड के लिए, थर्ड के लिए। मैं लिख देती हूँ यहाँ पर rupees eighty, rupees one sixty, rupees two forty. अब हमें बताना है, हमने निकाल लिया कैलकुलेट द इंटरेस्ट, हर साल के लिए निकाल लिया। अब बताने कि क्या ये इंटरेस्ट ap बनाता है। तो ap के लिए क्या करना पड़ेगा, मैं एटी लिखती हूँ, वन सिक्सटी लिखती हूँ, टू फोर्टी लिखती हूँ एंड सो ऑन। ap के लिए हम क्या करते हैं, चेक करते हैं डिफरेंस कि इनका डिफरेंस सेम है, जिसमें से हम फाइंड कर देते हैं mine, uh, second term minus first term, ये है वन सिक्सटी माइनस एटी, ये हो गया एटी। एक और बार चेक कर लेते हैं, ये वाला थर्ड टर्म में से सेकेंड टर्म माइनस करके चेक कर लेते हैं, ये भी कितना आ गया एटी आ गया, यानी कि ये वाला भी डिफरेंस एटी है, ये वाला भी डिफरेंस एटी है। तो क्या लिखेंगे, yes it forms an AP. तो यस ये ap क्या करते हैं, फॉर्म करते हैं। अगर वो ap फॉर्म करते हैं तो हमें क्या करना है, थर्टी इयर्स के बाद उनका इंटरेस्ट कितना बनेगा थर्टी इयर्स पे। तो ए थर्टी निकालना है। ए थर्टी को मैं क्या लिख सकती हूँ, ए प्लस ट्वेंटी नाइन डी लिख सकती हूँ। तो कैसे, जहाँ पे भी ये चीज़ होती है उसमें से एक कम कर देते हैं यहाँ पर, तो ए की वैल्यू पुट करो। ए है आपके पास कितना, eighty plus twenty nine into D कितना है आपके पास, एटी। सॉल्व करते हैं इसको, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा टू थ्री टू ज़ीरो, प्लस कर देंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ये है twenty four hundred thirty years. Thirty years पे आपको कितना इंटरेस्ट बनेगा, ट्वेंटी फोर हंड्रेड। ये था आपका आंसर। चलिए करते हैं एग्जाम्पल टेंथ।
तो टेंथ एग्जाम्पल क्या कहते हैं, इन अ फ्लावर बेड, एक फ्लावर्स का बहुत सारी अरेंजमेंट की गई है। There are 23 rose plants in the first row. First row में 23 रोज प्लांट्स हैं, सेकंड में 21 है, थर्ड में 19 है, ऐसे ही आगे जाता जा रहा है। और there are 5 rose plants in the last row. Last row में उसके 5 रोज के प्लांट्स हैं। हमें बतानी है कितनी रोज हैं, यानी कि जैसे कि मान लीजिए ये है फर्स्ट रो जिसके अंदर 23 है, उसके बाद आगे जाकर हो गए कितने 21, फिर आगे जाके हो गए कितने 19, एंड सो ऑन करते करते लास्ट में जाके कितने फ्लावर्स लगे हुए हैं, 5 फ्लावर्स लगे हुए हैं। मुझे बतानी है रोज़ कितने हैं, यानी कि first row, second row, third, fourth, fifth, six, कितनी रोज़ हैं। अगर मैं इस रो का नंबर पता कर लूँ तो मुझे पता चल जाएगा ये कितनी रोज़ है, राइट। तो हम क्या लिखने वाले हैं, flowers in the flowers in the first row कितने हैं 23, सेकंड में कितने हैं 21, थर्ड में कितने हैं 19। तो क्या ये ap बना रहे हैं 23, 21, 19 एंड सो ऑन। और लास्ट में कितने हैं 5, लास्ट में है 5। तो यानी कि फर्स्ट रो है तो ये क्या मेरा ए वन बन गया, ये मेरा ए टू बन गया, ये ए थ्री बन गया। ये लास्ट है यानी कि इसका नंबर मुझे नहीं पता ये कौन सी पोजीशन पे पड़ा है। अगर मैं इसका एन पता कर लूँ तो मेरे पास पता चल जाएगा कितनी रोज़ हैं। तो एन मुझे फाइंड करना है, ए एन मुझे दे रखा है, ए भी मुझे दिया हुआ है और डी क्या होता है second term minus first term, that is 21 minus 23, तो डी कितना आ गया आपके पास माइनस टू, तो डी भी आ गया माइनस टू। तो अब ए एन का फॉर्मूला आपको पता है क्या होता है ए एन का formula, A N equals to A plus N minus one into D. Values put करते हैं, ये है आपके पास 23, ए एन है आपके पास 5, एन माइनस वन इंटू डी है आपके पास माइनस टू, प्लस का इधर आके माइनस का, माइनस टू मल्टीप्लाई इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड का, माइनस से माइनस कैंसिल, ये हो गया 9, ये माइनस का 1 है इधर आके क्या हो जाएगा प्लस का 1, 10, यानी कि कितनी नंबर ऑफ रोज हैं 10 रोज हैं, यानी कि ये first row, second row, third row and so on. 5 कब आएंगे टेंथ रो में जाकर आपके क्या आएंगे 5 फ्लावर्स आएंगे। So that's all for this video. Next video में हम कवर करेंगे एक्सरसाइज 5.2। Thank you.